और भाजपाई नेताओं का व्यवहार तो उससे भी शर्मनाक है साथियों। भाजपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य और उनके सांसद Sakshi Maharaj जी को देखिए, ये शहीद का जनाजा है, आपके लिए दांत फाड़कर वोट मांगने की जगह नहीं। और ये लोग हैं जो भाजपा की केंद्रीय कार्यकारिणी के सदस्य हैं, भाजपा के सांसद और उनकी नीतिगत व्यवस्था को ये निर्धारित करते हैं। और मोदी जी के मोदी जी के पर्यटन मंत्री ने तो बेशर्मी की सब हदें तोड़ डाली। Selfie with dead body of a शहीद, क्या इससे भी ज्यादा दर्दनाक कोई बात हो सकती है और शर्मसार करने वाली? यह है आचरण, यह है आचरण प्रधानमंत्री मोदी का और यही है आचरण उनके मंत्रियों और राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्यों का और उनके अध्यक्ष का। वास्तविकता यह है साथियों कि Pulwama आतंकी हमले के प्रति मोदी सरकार न तो कोई राजनीतिक जवाब दे रही और न ही अपनी जिम्मेवारी का निर्वहन कर रही। आज देश गहरे शोक से गुजर रहा है, शहीदों की यादें बीन बीन कर चुन रहा है, पर मोदी जी दो दिन की विदेश यात्रा में दक्षिण कोरिया सैर सपाटे के लिए पहुंच गए। एक ऐसे संवेदनशील समय में जब देश इतनी भयावह पीड़ा से गुजर रहा है, देश का प्रधानमंत्री सैर सपाटे और विदेश यात्रा में व्यस्त हो, यह मोदी सरकार की गलत प्राथमिकताओं को दर्शाता है। देश की सुरक्षा पर इस अक्षम्य विफलता के लिए मोदी सरकार को अपनी जिम्मेवारी और विफलता स्वीकार करनी होगी और देश को जवाब देना पड़ेगा। जिस देश का प्रधानमंत्री इतना स्वयंभू हो जाए कि उनके लिए अपने उद्घाटन और सरकारी खर्चे की जनसभाएं राष्ट्रीय शोक से बड़ी हो जाएं, ऐसे मोदी जी के बारे में क्या कहना चाहिए? ये देश तो जवाब मांगेगा ही। और यहां तक कि 16 फरवरी 2019 को शहीदों के शहीदों के ताबूत, उनके कफन दिल्ली एयरपोर्ट पर थे, पर प्रधानमंत्री जी एक घंटा लेट पहुंचे झांसी से, क्योंकि वहां राजनीति करने में व्यस्त थे। और आप खोजी पत्रकार हैं, चेक करिएगा, पहले अपने निवास पर गए, उसके बाद शहीदों को श्रद्धांजलि देने एयरपोर्ट गए। क्यों? क्या आपकी राजनीति और आपके जलसे, क्या भाजपाई जलसे अब एक घंटे तक, 60 मिनट तक शहीदों के परिवार को श्रद्धांजलि देने के लिए इंतजार करवाएंगे?